नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। सवाल आया है कि क्या गंदे कपड़े पहनकर मेट्रो में यात्रा नहीं कर सकते हैं? क्या आपको सिर्फ कपड़ों की वजह से, यदि आपके कपड़े थोड़े से तुलनात्मक रूप से गंदे हों, ज़्यादा, क्योंकि व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा गंदे कपड़े बिल्कुल नहीं पहनता है, तुलनात्मक रूप से गंदे कपड़े यदि आपके दिखाई दे रहे हैं तो क्या आपको मेट्रो में चढ़ने से रोका जा सकता है? और साथ में आज के सेशन में जो भारत के अंदर सोशल मीडिया का एक सही उपयोग हो रहा है और लोगों के अंदर किस प्रकार से जागरूकता बढ़ रही है, उसका भी एक अच्छा उदाहरण देखने को मिलता है। आपको यहाँ दिखाई देती है, ये है कर्नाटक के अंदर बेंगलोर शहर के अंदर चलने वाली मेट्रो, और यहाँ आपको दिखाई देते हैं एक व्यक्ति जो कि हैं किसान। कुछ कपड़े अब आपके देखेंगे तो आपको तुलनात्मक रूप से इनके कपड़े उतने साफ नहीं मिलेंगे जितने कि टेक्नोक्रेट्स या फिर बहुत ज़्यादा नौकरी पेशा वाले लोगों के द्वारा पहने जाते हैं, क्योंकि ये व्यक्ति किसान है, खेतों के अंदर काम करना, मेहनत मजदूरी करना, ये सारे के सारे काम होते हैं। इनके सर के ऊपर आपको यहाँ एक बैग, जिसको कट्टा थैला बोला जाता है, वो दिखाई देगा। ये व्यक्ति मेट्रो के अंदर जब बोर्ड करने के लिए आए थे तो इनको एक सिक्योरिटी पर्सनल के द्वारा रोक दिया गया। अब इसी के ऊपर आज हम चर्चा करेंगे। Farmer stopped from boarding Bengaluru metro. Bangalore metro के अंदर फार्मर को रोक दिया गया। डेक्कन हेराल्ड के अंदर ये खबर छपती है। सोशल मीडिया से शुरू हुई ये खबर एक वृहद रूप धीरे धीरे ले लेती है। Farmer denied entry in Bengaluru metro over shabby clothes, कि कपड़े थोड़े से गंदे थे व्यक्ति के, उसको जो है रोक दिया गया है। हालांकि ऑफिसर्स के ऊपर कार्यवाही सारी हो चुकी है, ऑफिसर्स को टर्मिनेट कर दिया गया है। Bengluru Metro में मेट्रो स्टेशन का एक वीडियो वायरल हो रहा है। इसमें दिख रहा है कि राजाजी नगर मेट्रो स्टेशन के स्टाफ ने एक किसान को मेट्रो में चढ़ने से इसीलिए रोक दिया क्योंकि उसके कपड़े गंदे थे। वीडियो में नजर आ रहा है कि एक वृद्ध किसान बैग चेकिंग पॉइंट पर खड़ा हुआ है, उसके सर पर सामान का एक बोरा रखा हुआ है। जिस समय किसान को रोका जा रहा था तब वहां खड़े एक पैसेंजर ने अफसर से पूछा कि क्या मेट्रो में चलने का कोई ड्रेस कोड है। पैसेंजर ने ही घटना के वीडियो का सोशल मीडिया पर पोस्ट किया। जो अन्य व्यक्ति पैसेंजर थे उन्हीं के द्वारा इस वीडियो को पोस्ट किया गया था सोशल मीडिया के ऊपर। किसान को जब मेट्रो में जाने से रोका जा रहा था तब वहां कार्तिक सी ईरानी नाम के एक व्यक्ति मौजूद थे। वीडियो में वीडियो उन्होंने ही बनाकर पोस्ट किया। वीडियो में उनकी आवाज़ सुनाई दे रही है। वे किसान को मेट्रो में एंट्री से रोकने का विरोध कर रहे हैं कि आप किसान को जाने से मेट्रो के अंदर आखिर क्यों रोक रहे हैं। कार्तिक मेट्रो सिक्योरिटी सुपरवाइजर से किसान को रोके जाने का कारण पूछ रहे हैं। वे अधिकारी से कहते हैं कि मेट्रो में सफर करने के लिए क्या कोई ड्रेस कोड है। वह व्यक्ति एक किसान है और उसके पास मेट्रो से यात्रा करने का टिकट है। उसके बैग में कोई ऐसा सामान नहीं है जिसे मेट्रो में ले जाना प्रतिबंधित हो। उसके पास केवल कपड़े हैं। किस आधार पर उसे मेट्रो में सफर करने से रोका जा रहा है। कार्तिक अफसरों से कहते हैं कि मुझे ऐसा नियम दिखाएँ जो मेट्रो के यात्रियों के लिए एक ड्रेस कोड अनिवार्य करता हो। क्या मेट्रो सिर्फ वीआईपी वीआईपी लोगों के लिए ही बनाई गई है या फिर मेट्रो को सिर्फ वीआईपी लोगों के लिए रोका जाता है? ये ये एक पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, देश का हर नागरिक इसका इस्तेमाल कर सकता है। इसके ऊपर इन व्यक्ति के द्वारा बोला गया, वीडियो बनाया गया और वीडियो को सोशल मीडिया पर डाला गया और जो अन्य सहयात्री यात्रा कर रहे थे उनके द्वारा भी इन कार्तिक जो नाम की व्यक्ति हैं इनका सपोर्ट किया गया। इस दौरान कार्तिक के सपोर्ट में और भी लोग आ जाते हैं। उनमें शामिल एक व्यक्ति कहता है कि केवल प्रतिबंधित सामान मेट्रो में ले जाने पर किसी को रोका जा सकता है। वह आदमी गांव से आने वाला एक किसान है, उसे एंट्री से इनकार करना तभी सही है जब उसके पास ऐसा सामान हो जिसे मेट्रो में लाने पर रोक है। अगर किसान के पास ऐसी कोई चीज़ है तो हम आपके फैसले से सहमत होंगे। मेट्रो अधिकारियों को ऐसा व्यवहार जो है पूरी तरह से भेदभाव वाला है। आप वीडियो में भी इस चीज़ को देख सकते हैं। सोशल मीडिया के ऊपर तमाम तरह की बातें चलती हैं। After discrimination against Hindi speakers, कुल मिलाकर सोशल मीडिया पर इसको एक अन्य और एंगल देने की कोशिश की जाती है। कांग्रेस बनाम बीजेपी करने की कोशिश की जाती है। हालांकि नेतागिरी राजनीति चलती है, लेकिन क्या ये सही है या गलत है, ये अधिकारों की भी बात है। आप देखते हैं unbelievable in metro only for VIPs, क्या क्या मेट्रो जो है सिर्फ वीआईपीज के लिए है? लोगों के द्वारा सोशल मीडिया पर भर भर कर पूछा जाता है। उसके बाद Bengluru Metro निकल कर आते हैं और खुद जानकारी देते हैं। क्या कहते हैं Bengluru Metro वाले? Our metro is public transport, हमारा जो मेट्रो है वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है। And after investigating the Raja Rajaji Nagar के हमने जो है इन्वेस्टिगेशन की है राजाजी नगर घटना की, the service of security supervisor has been terminated, कि भैया हमने तत्काल प्रभाव से सर, इस सुपरवाइजर को टर्मिनेट कर दिया है। The corporation regrets the inconvenience caused to passengers, कि हम जो हैं इस बात के लिए क्षमा मांगते हैं। अब जो मेट्रो है उसके बारे में और भी कहा गया कि ये जो पैसेंजर थे, इतना ही यहाँ तक की बात नहीं थी, बल्कि आगे फर्दर भी ये जो है ट्वीट करता है अपना Bengluru Metro कि further BMRC also confirms that passenger travelled in Namma metro from Rajaji Nagar to Majestic, कि हम कंफर्म, हमने ये भी कंफर्म किया है कि जिन व्यक्ति को रोका जा रहा था उन्हें ट्रेवल भी कराया गया था, उन्हें ट्रेवल करने से नहीं रोका गया। अब सवाल जो है थोड़ा सा उठता है कि संविधान इस बारे में क्या कहता है। संविधान के अंदर एक तरफ बात की जाती है right to equality, right to equality यानी कि समता या फिर समानता का अधिकार। आर्टिकल 14 के अंदर ये बात लिखी हुई है, equality before law and equal protection of law, ये है संविधान का आर्टिकल 14 और एक है 15। आर्टिकल 15 कहता है प्रोहिबिशन ऑन डिस्क्रिमिनेशन, कि भेदभाव जो है उसके ऊपर भेदभाव नहीं किया जाएगा on grounds of only religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। आर्टिकल 15 और 14 से जुड़ी हुई ये पूरी तरह से कहानी लगता लगती है। ये आप देख रहे हैं जिनको संविधान के अंदर मूल अधिकार भाग में रखा गया है, जो कि 12 से लेकर 35 आर्टिकल के अंतर अंतर्गत आते हैं, जिसमें आर्टिकल 15 के अंदर प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन की बात की गई है कि जो भेदभाव है लोगों के बीच में वो नहीं किया जाएगा। लेकिन अब इसी से सवाल खड़ा होता है कि क्या आने वाले समय में सुप्रीम कोर्ट को इसकी अच्छे से व्याख्या करनी होगी, क्योंकि इस इंसिडेंट के बाद उम्मीद है कि जरूर कोई ना कोई पीआईएल इसके अंदर पड़ने वाली है। आप देखते हैं आर्टिकल 15 संविधान का कहता है prohibition on discrimination on grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ, कि इन आधारों पर किसी के साथ कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा, लेकिन इसमें कपड़ों की बात नहीं की गई है। इसी के चलते आने वाले समय में हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट को इंटरप्रिटेशन अपनी इस मामले में देनी पड़े, और क्या कोई ऐसा नियम चलता है या नहीं चलता वो आप आगे की कहानी आपके साथ यदि कुछ होता है तो उसको साझा करने का प्रयास जरूर करेंगे, क्योंकि आर्टिकल 15 को ध्यान में रखते हुए ही सबरीमाला टेम्पल के अंदर जो महिलाओं का प्रवेश किसी समय वर्जित हुआ करता था उसको सुप्रीम कोर्ट ने प्रवेश महिलाओं को सबरीमाला टेम्पल के अंदर दिखाया दिलाया था 2006 के अंदर, और माना था कि ये आर्टिकल 15 का वॉयलेशन है, किसी की एंट्री को रोक देना मंदिर के अंदर महिलाओं को रोका जाना, ये पूरी तरह से आर्टिकल 15 का उल्लंघन माना गया था। आपकी क्या राय है इस बारे में कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया हो, पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, और अगर चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।